Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि friends combined higher secondary 10+2 level examination 2024 means SSC CHSL recruitment 2024 के लिए आपका जारी किया गया है। आप इसका ऑनलाइन फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, जो आपके फॉर्म है वो आपके 8 अप्रैल 2024 से स्टार्ट हो गए हैं। 7 मई 2024 तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो वैकेंसीज की डिटेल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। पे स्केल आपको देखने को मिल जाएगा। 3712 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर जारी की गई हैं, जिसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं और जो कट ऑफ डेट है वो 1/8/2024 आपकी यहाँ पर रहेगी। तो आप यहाँ पर जो एज क्राइटेरिया है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, किन पोस्ट के लिए क्या जो है आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। इसके बाद ही आप इसमें ऑनलाइन आवेदन यहाँ पर करेंगे। अब बात करते हैं फॉर्म अप्लाई के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं। सबसे पहले लॉगिन या रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं तो डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं। पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्टर नाउ वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। इंस्ट्रक्शंस को यहां पर पढ़ने के लिए आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। कंटिन्यू टैब पर क्लिक करने के बाद आपसे यहां पर पूछता है do you have Aadhaar card. अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड का जो नंबर है वो आपको यहाँ पर देना है। आधार कार्ड नहीं है उस कंडीशन में आप नो करके यहाँ से कोई भी type of ID, driving licence, employee ID, PAN card, passport, school या कॉलेज आईडी, वोटर आईडी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं और उस आईडी का फ्रेंड्स नंबर आपको देना होगा। पर आपके पास आधार कार्ड है तो आप सिंपली आधार कार्ड का नंबर दे सकते हैं। इसके बाद मैट्रिकुलेशन के अकॉर्डिंग आपको फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो नाम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और इस नाम को आपको यहाँ पर कंफर्म भी करना होगा। ये करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है, अगर आपने कभी अपना नाम चेंज किया है तो आप यस कर सकते हैं और चेंज किया हुआ नाम आप देंगे, नहीं तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है जेंडर का, जेंडर सेलेक्ट कीजिए, इसको वेरीफाई कीजिए। Next option DOB means date of birth का है, तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करके आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर आपको यहाँ पर शो कर रहा हूँ कि आपको किस तरह से यहाँ पर डाटा को सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप यहाँ पर जो आपकी डेट है वो भी आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर भी आपको फ्रेंड्स आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर इस तरह से एंटर करना है। नेक्स्ट ऑप्शन है फादर नेम का, तो फादर नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आप फादर नेम को यहाँ पर वेरीफाई कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है मदर नेम का, मदर नेम आप यहाँ पर एंटर कीजिए और उसे भी आप वेरीफाई कर सकते हैं।
इसके बाद है फ्रेंड्स आपका बोर्ड कौन सा है, टेंथ का। तो टेंथ के बोर्ड की लिस्ट आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी आपका बोर्ड यहाँ पर रहा है वो बोर्ड आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको सभी बोर्ड्स के नेम यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अब आपको आपका जो टेंथ का रोल नंबर है वो आपको एंटर करना है। रोल नंबर जो है फ्रेंड्स मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। आपको कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर यूज नहीं करना। अब आपसे कहा गया है if roll code is given in your matriculation certificate then enter roll code roll number. तो फ्रेंड्स अगर आपका रोल कोड भी आपको दिया गया है तो रोल कोड और रोल नंबर दोनों ही आपको यहाँ पर एंटर करने होंगे। इसके बाद आप इसे वेरीफाई यहाँ पर करेंगे। इसके बाद है ईयर ऑफ पासिंग, आपने इसको कब पास किया है, आप अपने अकॉर्डिंग डेट ऑफ पासिंग आपका यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद हाईएस्ट लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन क्या है, मतलब आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ है, टेन प्लस टू है, डिप्लोमा है, डिग्री है, आपका जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप अपेयरिंग भी है मान लीजिए ग्रेजुएशन में तो भी आप अपनी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन यहाँ पर ग्रेजुएशन को ही सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पर आपकी मेल आईडी देनी है। और ध्यान रखिएगा इन पर एक ओटीपी जाती है जो कि फ्रेंड्स आपकी ये एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। इसके बाद ही आप यहाँ से डाटा को सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जब आपके मोबाइल पर और आपकी मेल आईडी पर जो ओटीपी आती है वो ओटीपी वैलिडेट करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से कंटिन्यू कर देंगे। कंटिन्यू करने के बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर फ्रेंड्स आपको देखिए आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड दोनों ही आपको देखने को मिल जाते हैं। आप उसके साथ यहाँ पर इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद यहाँ से साइन इन कर लेंगे। साइन इन करने के बाद फ्रेंड्स अब आपको एक नया पासवर्ड जनरेट करना होगा। तो इसके लिए आपको न्यू पासवर्ड में देखिए आपको यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है। अगर सैंपल के तौर पर बात करें तो फ्रेंड्स देखिए मैं पासवर्ड आपको यहाँ पर शो कर देता हूँ। जैसे आप यहाँ पर जो फ्रेंड्स अपर केस है वो आप यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर इन ऑप्शंस को यूज़ करेंगे ये आपका ग्रीन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप यूज़ कर सकते हैं। तो आपको जो गाइडलाइन दी गई है ये आपको फॉलो करनी है। इसके बाद आपको पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म करना है। कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ से ले सकते हैं, उस सिक्योरिटी क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपको यहाँ पर देना होगा और उसके बाद आप यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन देखिए आपकी कैटेगरी का है, तो आप यहाँ से आपकी जो भी कैटेगरी है उसको आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। नेशनलिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है तो आपको फ्रेंड्स नेशनलिटी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स कोई भी विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो मार्क की एंट्री करेंगे।
पीएच कैंडिडेट हैं तो आप टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नंबर आपको देना होगा, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, आपका पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है। अगर आपका फ्रेंड्स दोनों एड्रेस सेम है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स लास्ट स्टेप है आपके I agree का, आप यहाँ से I agree करेंगे और उसके बाद देखिए प्रीव्यू ओटीआर कर लेंगे, मतलब ओटीआर में आपने जो जो जानकारी फिल की है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ से डाटा को डिक्लेयर कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डिक्लेरेशन आपका सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुल, मतलब आपका जो रजिस्ट्रेशन है ओटीआर का एसएससी का वो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद अब आपको यहाँ पर लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के लिए आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और ये कैप्चा कोड यहाँ पर डालकर लॉगिन करना है। अगर आप अपना पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स जब अपने डैशबोर्ड पर आप लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर देखिए लाइव एग्जामिनेशन के सेक्शन पे आपको combined higher secondary level 10+2 का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पर आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलता है। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको फिल फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन क्वालिफिकेशन का है, तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन अब आपकी देखिए 10+2 हो सकती है, डिग्री हो सकती है, तो आपकी जो भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है आप उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। क्वालिफाइंग में फ्रेंड्स आप यहाँ पर जाएंगे, अब ट्वेल्थ पास आउट है, ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट पास आउट है, या फ्रेंड्स आपके पास डीम्ड ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इक्विवेलेंट है तो आप इक्विवेलेंट भी सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर ट्वेल्थ के इक्विवेलेंट कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास है तो। अगर आपके पास ट्वेल्थ है ओनली 10+2 है तो आप 10+2 यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आप पास आउट है तो पास सेलेक्ट कीजिए, अपेयरिंग है तो आप अपेयरिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। बस ये ध्यान रखिएगा जो कट ऑफ डेट आपकी यहाँ पर दी गई है, अगर आप नोटिफिकेशन को यहाँ पर ध्यान से पढ़ेंगे और क्वालिफिकेशन वाले सेक्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए जानकारी देखने को इसकी मिल जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स स्क्रॉल करने पर देखिए आपसे कहा गया है एसेंशियल क्वालिफिकेशन एज ऑन 1/8/2024। तो यहाँ पर देखिए twelfth standard pass in science stream with mathematics as a subject from a recognise board. तो आप डीईओ, डीओ ग्रेड 1 के लिए आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एलडीसी या जेएसए के लिए फ्रेंड्स अगर आप अप्लाई कर रहे हैं, डीओ, डीओ ग्रेड ए के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास आउट होना या उसके इक्विवेलेंट पास आउट होना। अगर आप 12वीं पास हैं या उसके इक्विवेलेंट कोई भी क्वालिफिकेशन आपने की हुई है, जैसे डिप्लोमा किया हुआ है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। पर ये ध्यान रखिएगा जो कट ऑफ डेट है वो 1/8/2024 है। 1/8/2024 तक आपका ये कंप्लीट हो जाना चाहिए, तो ही आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। मतलब अगर आपने ट्वेल्थ यहाँ पर दिया है एग्जाम पर अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया है तो 1/8/2024 तक रिजल्ट आपका आ जाना चाहिए। तो अपेयरिंग में आपको पासिंग ईयर 2024 देखने को मिलेगा। पर अगर आप पास आउट हैं तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो ऑप्शन है पासिंग ईयर का वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको स्टेट सेलेक्ट करना होगा, किस स्टेट से आपने इसको जो एग्जाम है वो आपको पास किया है, मतलब जो आपका बोर्ड है, जैसे आपका बोर्ड या यूनिवर्सिटी है वो किस स्टेट में आता है। अब जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर दिल्ली सेलेक्ट करते हैं तो दिल्ली सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए central board of secondary education CBSE का ऑप्शन मिल जाएगा, क्योंकि सीबीएसई का जो फ्रेंड्स बोर्ड है वो फ्रेंड्स आपका जो है स्टेट है यूटी दिल्ली में आता है। इसी तरह से फ्रेंड्स आपका जो भी बोर्ड रहा है वो किस स्टेट में आता है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद ही आपको यहाँ पर देखिए बोर्ड के नेम की यहाँ पर लिस्ट मिलती है, आप उसके अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका रोल नंबर देना है तो आप अपना रोल नंबर यहाँ पर देंगे, परसेंटेज देंगे और इसके बाद अगर आपका सीजीपी है तो आप सीजीपी दे सकते हैं और सेव एंड नेक्स्ट आप यहाँ से डाटा को कर देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स डाटा को सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद आपसे फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए पूछता है एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यहाँ पर यस कर सकते हैं। डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है, डेट ऑफ डिस्चार्ज क्या है, ये आपको देना होगा, नहीं तो आप नो पर क्लिक करेंगे। एज में अगर आपको छूट चाहिए तो आप यस कर सकते हैं, क्यों चाहिए तो आपको कैटेगरीज मिल जाती हैं, आपके अकॉर्डिंग एज में छूट आप ले सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स पर्सनल इन्फॉर्मेशन, आपकी फ्रेंड्स जो जॉब अपॉर्चुनिटी है डीओपीटी में अगर आप वो शो करना चाहते हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से डाटा को कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है प्रेफरेंस ऑफ एग्जाम सेंटर। तो फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग जो भी एग्जाम सेंटर आप यहां पर लेना चाहें वो एग्जाम सेंटर आप यहां पर ले सकते हैं। आपको मल्टीपल ऑप्शंस यहां पर मिल जाते हैं। आपको फ्रेंड्स जो भी रीजन यहां पर देखिए दिए गए हैं, रीजन के अकॉर्डिंग आपको यहां पर सेंटर्स को सेलेक्ट करना होगा। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी रीजन आप यहां पर सेलेक्ट करना चाहें वो रीजन आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद मीडियम आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम का क्या चाहिए वो आपको यहां पर लिस्ट मिल जाती है, वो आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट के लिए कौन सी आपको लैंग्वेज चाहिए वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो आपका ये ऑप्शन एप्लीकेबल रहेंगे अगर आपने रजिस्ट्रेशन में यस किया है, नहीं तो आप यहाँ पर नो करेंगे। इसके बाद पूछा गया है कि बारहवीं का जो स्टैंडर्ड है वो आपने साइंस स्ट्रीम जिसमें मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट अगर आपने पढ़ा है तो यस करेंगे। अगर आपने मैथमेटिक्स के अलावा ट्वेल्थ की है, मतलब मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट आपने नहीं पढ़ा है तो आप यहाँ पर नो करेंगे उस कंडीशन में। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। तो अगर आप यहाँ पर ट्वेल्थ नॉर्मल पास आउट है, मतलब आर्ट्स कॉमर्स से भी पास आउट है या बायो से पास आउट है, तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर नो करें। और अगर आपने यहाँ पर मैथमेटिक्स से किया है तो ही आप यहाँ पर यस करेंगे और उसके बाद ही सेव एंड नेक्स्ट आप यहाँ से करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कैप्चर लाइव फोटो का ऑप्शन है। तो आपके फ्रेंड्स जो भी वेब कैमरा है उससे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फोटो कैप्चर करनी है लाइव फोटो, और इसके बाद आपको यहाँ पर सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करना होगा जेपीजी फॉर्मेट में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड में, तो आपका जो मोबाइल है उसमें फ्रेंड्स जो गूगल प्ले है उसमें आपको माई एसएससी का एक फ्रेंड्स ऐप मिलता है, उसमें आपको ये इंस्टॉल कर लेना है।
इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए इस तरह से रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालकर लॉगिन करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स आप आपकी जो फोटो है, जो आपको सैंपल फोटो दी गई है, इस फोटो को आप इस तरह से यहाँ पर अपनी कैप्चर कर सकते हैं। कैप्चर करने के बाद फ्रेंड्स आपकी जो फोटो है वो यहाँ पर शो करने लगेगी। तो अगर आपको यहाँ पर शो नहीं करती है तो आप इस पेज को रिफ्रेश कर लेंगे, उसके बाद फोटोग्राफ आपको यहाँ पर शो करेगी। ऐसे ही अपलोड सिग्नेचर पर आप जाएंगे, साइज आपको दिया गया है 10 से 20 केबी, तो आप 10 से 20 केबी में सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने में फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करें या हमें मेल करें, मैं फ्रेंड्स कोशिश करूंगा आपको फ्रेंड्स जो फोटो का वीडियो अलग से प्रोवाइड करने का। तो यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से डाटा को कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करने के बाद अब आपको सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स डिक्लेरेशन आपको करना होगा तो आप यहां से I agree करेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां पर देखिए सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो फ्रेंड्स यहां पर देखिए सेव एंड नेक्स्ट करने से पहले फ्रेंड्स ध्यान रखिए जो भी जानकारी आपने फिल की है उसको आप चेक कर लें, कोई भी गलती है तो उसे आप एडिट जरूर कर लें। इसके बाद ही आप इसे सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से करेंगे, आपका फॉर्म फाइनली सबमिट हो जाएगा और प्रिंट एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो डाउनलोड करके अपने पास रख सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पर सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप SSC CHSL Recruitment 2024 का Online Form Apply कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो या अपडेट पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.